आज बनाएंगे सस्ती मटर की बहुत ही महंगी रेसिपी और ये सीज़न की लास्ट रेसिपी है। अगर आपने मटर की इस रेसिपी को अब नहीं बनाया तो आप पूरे सीज़न पछताएंगे इसको बनाने के लिए। तो इसको बनाने के लिए हरी मटर ली है और इसे डाल देंगे मिक्सी जार में। सारी मटर हमने मिक्सी जार में डाल दी है। अब इसमें डालेंगे हम दो हरी मिर्च और साथ में डाल देंगे एक इंच अदरक का टुकड़ा और इन सारी चीज़ों को हम ग्राइंड कर लेंगे बिना पानी के। इसमें पानी का हमें बिल्कुल भी इस्तेमाल नहीं करना है। अब यहाँ पे हमने एक कढ़ाई ली है। कढ़ाई में तेल गरम किया। तेल जब अच्छे से गर्म हो जाए तब इसमें डाल देंगे ज़ीरा। जीरा जब अच्छे से चटकने लगे तब इसमें हम डाल देंगे प्याज। तो प्याज को हमने बारीक कट कर लिया है। आप चाहे तो पीस के भी ले सकते हैं, पर जो टेस्ट आता है ऐसे प्याज से बहुत अच्छा टेस्ट आता है और जल्दी भी ये बनकर तैयार हो जाता है। तो प्याज को हमें अच्छे से भूनना है, तब तक भूनना जब तक प्याज का कलर चेंज ना हो जाए और प्याज अच्छे से सॉफ्ट ना हो जाए। बहुत ज़्यादा हमें प्याज को ओवर कुक नहीं करना है। प्याज अच्छे से पक चुका है। अब इसमें डालेंगे मसाले। तो एक चम्मच भरकर डाल दिया देगी मिर्च मसाला, देगी मिर्च पाउडर। इससे बहुत अच्छा टेस्ट और कलर दोनों आते हैं। आधा चम्मच डाल देंगे पाव भाजी मसाला, चौथाई चम्मच डाल देंगे हल्दी पाउडर, एक चम्मच भरकर धनिया पाउडर। सभी मसालों को अच्छे से मिक्स कर लेंगे। इसे एक मिनट के लिए इसी तेल में और प्याज के साथ अच्छे से भून लेंगे। ये वाला प्रोसेस ज़रूर से करिएगा, लेकिन गैस की फ्लेम को लो रखिएगा ताकि मसाले जले नहीं। फिर यहाँ पे दो टमाटर की प्यूरी डाल देंगे और इन्हें मसालों के साथ अच्छे से मिला लेंगे। अब इस मसाले को हमें अच्छे से भूनना है, बढ़िया से। इस तरीके से हमें मसाले को भूनना है। जितना अच्छे से मसाला भुनेगा ये रेसिपी उतनी ही ज़्यादा बढ़िया बनकर तैयार होगी। तो मसालों को अच्छे से भून लिया है, एक बार अच्छे से मिला देंगे। टमाटर डाले हैं, जल्दी पक जाएं इसलिए इसमें साथ में नमक भी डाल देंगे। मसाले भी अच्छे से पक रहे हैं, बहुत ही बढ़िया सी खुशबू भी आ रही है और इन्हें ना बहुत ही सिंपल तरीके से बनाकर तैयार करेंगे। अगर आपने matar ki recipe नहीं खाई है तो ये ज़रूर से ट्राई करिएगा, बहुत ही टेस्टी लगेगी। मसाला जब तक इधर पक रहा है तो हमने मटर को ग्राइंड कर लिया था। अब इसमें डालेंगे नमक। थोड़ा ही नमक डालें क्योंकि हमने ग्रेवी में भी नमक यूज़ किया है। तो इसमें डाल देंगे नमक, कस्तूरी मेथी और साथ में डालेंगे हींग। हींग से इसमें बहुत अच्छा फ्लेवर आता है तो हींग को ज़रूर से डालिएगा। थोड़ा सा ज़ीरा डालेंगे। इसमें हमें बहुत मसाले नहीं यूज़ करने हैं। हरी मिर्च और अदरक पहले ही पीस ली थी। सिर्फ दो चम्मच बेसन डालेंगे और इन्हें अच्छे से मिला लेंगे। बेसन का यूज़ बहुत ज़्यादा ना करिएगा, नहीं तो फिर बेसन का ही टेस्ट आएगा, जो मटर का फ्लेवर है वो चला जाएगा। इससे ये रेसिपी अच्छी नहीं बनेगी।
अब इन चीज़ों को अच्छे से मिला लिया। एक चुटकी बेकिंग पाउडर डाल देंगे ताकि ये जो बने वो एकदम सॉफ्ट रहे, मुँह में जाते ही खुल जाए। पहले बेसन का कम इस्तेमाल करें, दूसरा थोड़ा सा बेकिंग पाउडर यूज़ कर लें। तो इस तरीके से अच्छे से हमने मिला दिया है इसे। जब तक इसे मिलाया, तब तक इधर मसाले भी बहुत अच्छे से पक गए। मसालों ने अपना तेल बहुत अच्छे से छोड़ दिया और खुशबू भी मसालों की बहुत ही ज़बरदस्त आ रही है। तो मसाले अच्छे से भुन चुके हैं, अब इसमें डाल देंगे थोड़ा सा पानी। तो यहाँ पे लगभग हमने आधा कप के जितना पानी डाला है और अभी ये मसाले और भी अच्छे से भुन जाएँगे तो हमें इसे घंटों तक नहीं पकाना है। थोड़ा सा पानी डाल दिया और इसके ऊपर रख देंगे दूध वाली जाली, जो कि हर घर में होती है। तो दूध वाली जाली रख देंगे इसके ऊपर और इसके ऊपर मटर की ऐसे बड़ियाँ लगा देंगे। छोटी छोटी बड़ी बड़ी आप मीडियम साइज़ की अपने हिसाब से आप इनकी बड़ियाँ बना सकते हैं। इस तरीके से पूरी हमने छलनी पे इसकी मटर की बड़ियाँ लगा दी हैं अच्छे से। सारी बड़ियाँ लगकर तैयार है और बस इसमें लगा देंगे लिड और ये अच्छे से स्टीम हो जाएँगी और साथ में मसाला भी पक जाएगा। अगर आपने मटर की इंस्टेंट बड़ियों की सब्ज़ी नहीं बनाई है तो बनाकर देखिएगा, इतनी ज़्यादा टेस्टी लगेगी कि ये आपकी सब्ज़ी फेवरेट हो जाएगी। देखिए, बढ़िया अच्छे से स्टीम हो चुकी हैं, अपनी जगह छोड़ रही हैं तो बस जाली को निकाल देंगे। और ये देखिए, मसाला कितना अच्छा पका है, इसका कलर देखिए, इसका टेक्सचर देखिए मसाले का, और बिल्कुल भी जला भी नहीं है। मुश्किल से इसे बड़ियों को हमें तीन से चार मिनट ही स्टीम करना पड़ा, इतने में ही ये अच्छे से पक जाती हैं। हम एक कप के जितना पानी डाल देंगे या फिर ग्रेवी के अकॉर्डिंग और उबाल आने के लिए छोड़ देंगे। फिर इसमें हमने जो बड़ियों को रखा था उन्हें हमने थोड़ा सा तेल में फ्राई कर लिया है ताकि इसकी और भी ज़्यादा टेस्टी सब्ज़ी बनकर तैयार हो। तो बड़ियों को डाल देंगे और मिला देंगे, फिर से लिड लगा देंगे और इन्हें तीन से चार मिनट के लिए लो टू मीडियम फ्लेम पे पका लेंगे। तो ये हमारी बहुत ही टेस्टी इंस्टेंट बड़ियों की सब्ज़ी बनकर तैयार है। अगर आपने मटर की बड़ियों की सब्ज़ी इस तरीके से नहीं बनाई है तो बनाकर देखिएगा, बहुत ही टेस्टी बनकर तैयार होती है। एक बार अगर आप मटर की बड़ियों की सब्ज़ी इस तरीके से बनाकर खाएँगे तो मटर खाने वालों के लिए भी ये एकदम फेवरेट हो जाएगी। अगर आपको भी पसंद आए तो ट्राई ज़रूर करिएगा। वीडियो अच्छा लगा हो तो।